नमस्कार दोस्तों, Divyabha Creativity Zone में आप सभी का स्वागत है। कैसे हैं आप लोग? माता रानी की कृपा आप सब पर बनी रहे। मैं भावनी मिश्रा अपने चैनल में एक बार फिर से आपका स्वागत करती हूँ। इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कि करवा चौथ के व्रत के दिन हमें कौन सी पांच चीज़ें हैं जो अपने घर में एकदम नहीं बनानी है और ना खानी है ना बनानी है। तो ये सारी बातें मैं शेयर करने जा रही हूँ। तो ये बताने से पहले मैं बता दूँ करवा चौथ का व्रत किस दिन मनाया जाता है। तो यह व्रत कार्तिक मास की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी को मनाया जाता है। इसमें सुहागिन महिलाएं ये व्रत मनाती हैं और दिन भर निर्जला व्रत रहती हैं और शाम को चंद्रोदय के बाद उनको चंद्र भगवान को अर्घ देने के बाद अपने व्रत का पालन करती हैं। घर में तरह तरह के पकवान बनाए जाते हैं, लेकिन जब भी हम पकवान बनाते हैं हमें कुछ चीज़ों का ध्यान रखना चाहिए। कुछ चीज़ें हैं, पांच ऐसी चीज़ें हैं जो हमें अपने व्रत में के दिन नहीं बनानी चाहिए घर में। तो सबसे पहली चीज़ मैं बताने जा रही हूँ, सबसे पहली चीज़ है कि सफ़ेद रंग की कोई भी चीज़ आपको घर में नहीं बनानी है। जैसे सफ़ेद खीर होती है या दही है ना, तो वो खाना नहीं चाहिए उस दिन। अगर आपको खाना भी है, अगर खीर बनानी है तो उसमें हल्का सा कोई कलर डाल लीजिए। सफ़ेद रंग की चीज़ें नहीं बनानी चाहिए, जैसे रसगुल्ला हो गया, इस टाइप की चीज़ें नहीं बनानी चाहिए। दूसरी चीज़ है कि प्याज, प्याज जो है वो व्रत में बहुत ही ज़्यादा वर्जित किया गया है। जब भी आप व्रत रहें प्याज और लहसुन को हाथ भी नहीं लगाना चाहिए। तो प्याज जो है वो दूसरी चीज़ है जो आपको घर में नहीं बनानी है। सब्जियां बिना प्याज के बनाइए। तीसरी चीज़ है लहसुन। लहसुन का उपयोग भी व्रत वाले दिन नहीं करना चाहिए। प्याज और जो लहसुन होता है वो तामसिक प्रवृत्ति का माना जाता है, इसलिए शास्त्रों में भी व्रत वाले दिन इसको प्याज और लहसुन का उपयोग करना वर्जित माना गया है। इसके बाद चौथी चीज़ मैं बताने जा रही हूँ। चौथी चीज़ है अंडा। लोग अक्सर घर में अंडा बनाते हैं, अगर व्रत है तो बच्चों के लिए बना दिया, तो ऐसा नहीं करना चाहिए। घर में आप उस दिन अंडा लाएं भी ना, जिस दिन आप व्रत हैं उसके एक दिन पहले से ही आपको अंडा नहीं खाना चाहिए और व्रत के एक दिन बाद भी अंडा नहीं खाना चाहिए और उस दिन तो बनाना भी नहीं चाहिए, किसी के लिए भी घर में नहीं बनाना चाहिए। पांचवी चीज़ है मांस और मच्छी का, का भी सेवन वर्जित है। आप उस दिन घर में ना बनाएं। और वही चीज़ है कि एक दिन पहले और एक दिन बाद भी व्रत के मांस और मच्छी घर में ना तो बनानी चाहिए और ना तो खानी चाहिए। तो ये पांच चीज़ें हैं, मैं फिर से बता रही हूँ। कोई भी सफ़ेद रंग की चीज़ जैसे खीर है और ये रसगुल्ला है, जो वाइट कलर की चीज़ें होती हैं वो घर में नहीं बनानी चाहिए। दूसरा है प्याज, तीसरा है लहसुन, चौथा है अंडा और पांचवा है मांस मच्छी। ये सारी चीज़ें आप घर में करवा चौथ के दिन न बनाएं तो बहुत अच्छा होगा। बहुत ही अशुभ माना गया है ये चीज़ें आप अगर घर में बनाती हैं तो। इसी के साथ ये वीडियो एंड करती हूँ। आप सभी को करवा चौथ की बहुत बहुत शुभकामनाएं, बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने के लिए। और अगर पसंद आए तो अपने दोस्तों से ज़रूर शेयर करिएगा, लाइक और कमेंट करना ना भूलिएगा।